परम प्रेमय श्री ठाकुर मोर जगत जननी श्री लक्ष्मी माँ, परम पूज्यपाद श्री बड़दा, परम पूज्यपाद श्री दादा, आजीर भरोसा आचार्य देव, ठाकुर परिवार का सभी समस्त के चरण में मेरा अनंत कटि प्रणाम। आज आप लोगों के सामने मैं आलोचना करूंगा श्री ठाकुर जी के दृष्टि में देवी मां सरस्वती। एक सुंदर सा मेरे को याद आ रहा है कि श्री ठाकुर जब सरस्वती पूजा करते थे, पहले वो सुबह उठकर नहा लेते थे। तो सरस्वती पूजा का दिन का एक घटना मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों के सामने। सरस्वती पूजा के दिन श्री ठाकुर जी का साथ एक घटना यहाँ पर उपस्थापना करना चाहता हूँ। स्नान आदि करके श्री ठाकुर जी ओसनी दा के साथ अंजलि देने गए। कहाँ गए? जहाँ सरस्वती पूजा हो रहा था। कहाँ हो रहा था? आश्रम के अंदर। वहाँ सरस्वती पूजा किया जाता है हर साल। तो उसी दिन भी ओसनी दा के साथ परम पुरुष पुरुषोत्तम श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र साथ में गए पुष्पांजलि देने के लिए। अविनाश दा हंसते हंसते मंत्र चारण कर रहे थे। अविनाश दा पंडित थे देवघर की, तो वहां पर वो पुष्पांजलि जब दे रहे थे उस ठाकुर जी, उसी समय हंसते हंसते वो ठाकुर जी को देख रहे थे। श्री ठाकुर जी उस मंत्र को दोबारा उच्चारण करके पुरुष पुष्पांजलि दे रहे थे। जो ओसनीदा मंत्र पाठ कर रहे थे पुष्पांजलि की, वही मंत्र को श्री ठाकुर दोबारा उच्चारण कर कर पुष्पांजलि दे रहे थे। ओसनीदा भी पुष्पांजलि देने के लिए घुटने के बल बैठे हुए थे, पर वो मन ही मन में महामंत्र उनका आदि ध्यानात्मक नाम जो सतनाम है, सतनाम मंत्र को जप कर रहे थे। सोच रहे थे कि अंजलि दूं कहाँ। उनका मन में जागृत हुआ, जो मैं पुष्प पकड़ा हुआ हूं तो उसको कहाँ दूं। साक्षात प्रत्यक्ष परम पुरुष जो है भव भयहारी, जो पराबाक सरस्वती के भी जनक हैं, जिनमें से शब्द ब्रह्म रूपिणी सरस्वती की उत्पत्ति हुई है, उस आदि पुराण पुरुषोत्तम व पुरुष परम पुरुष परम पिता के जो नर विग्रह आविर्भूत है, उस विग्रह चरण में या घटाधि स्थित देवी माँ की चरण में दूं। उनका मन में जागृत हुआ। अश्विनीदा यही सोच रहे थे, जो कलश में एक घट स्थापना हुआ है सरस्वती पुष्पांजलि के देने के लिए, उसी में दूं या संग परम पिता परम पुरुष पुरुषोत्तम के चरण में दूं, यही उनका मन में जागृत हुआ। परंतु अश्विनीदा देख रहे थे कि स्वयं श्री ठाकुर जी जो लोक धर्म, समाज धर्म का पालन करते, करने के लिए कलश पर अंजलि दे रहे हैं, ये अश्विनीदा देख लिए कि ठाकुर तो कलश के ऊपर पुष्पांजलि दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? लोक धर्म, समाज धर्म का पालन करते हुए। और शिरोधार्य है वो पुष्पांजलि घट में देने के लिए। तो इसीलिए वो जो देखे ठाकुर जी दे रहे थे घट में पुष्पांजलि, इसीलिए उन रा, रातुल चरण में अंजलि देने का लोभ जो था, परम पुरुष पुरुषोत्तम की चरण में मैं अंजलि दूं, वो जो लोभ था संवरण करके उन्होंने कलश पर ही अंजलि दे दी। इस सभी बातों को प्रकांत जब खत्म हो गया पूजा के उसके बाद बैठकर अश्विनीदा नोट कर रहे थे, तभी अचानक श्री ठाकुर जी कहा, आइए, और हंसते हंसते अश्विनीदा को गले से लगाते हुए बोले, दो उठा दो पाल, देखेंगे दयाल आज आकर कृपा करेंगे तुम्हारे पतवार और संभालेंगे। उसको बंगला में श्री ठाकुर जी ने बोला था, जो बंगला में दे तुले दे पाल, देखबी दयाल आजी दया करे धरबे ऐसे हाल, यही बोले थे। तो इसको हिंदी में हम बता दिए। तो इसी का उपरांत जो ये बात हम बोले हैं अमिया वार्ता पुष्टा संख्या 89 89 में, तो इसी सरस्वती के ऊपर परम पुरुष पुरुषोत्तम श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र विशेष भाव से, जैसे वीणा के ऊपर क्या बोले हैं, कमल के बारे में क्या बोले हैं, पुस्तक क्यों पकड़े हुए हैं, शुभ्र वस्त्र क्यों धारण किए हैं, ये चीज के ऊपर सरस्वती माँ के ऊपर खूब सुंदर आलोचना श्री ठाकुर किए थे। इसके बारे में मैं कुछ आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। आप सब जानते हैं माघ के महीने शुक्ला पंचमी तिथि में माँ सरस्वती पूजा की जाती है। सकल विद्या और अधिकारिणी माँ को नाम अनेक और उनकी स्वरूप भी वैचित्रमय। बागदेवी बोलते हैं माँ सरस्वती को, बाष्पीय ऋषि भी बोलते हैं, भारती भी बोलते हैं, वाणी भी बोलते हैं, बीणा पाणी बोलते हैं, आदि नाम से भूषित है माँ सरस्वती। उनके वाहन है हंस, कमल के ऊपर उनके आसन, हस्त में पुस्तक और वीणा। अब इन विषय पर आलोकपात करते हैं श्री ठाकुर। सरस्वती, सरस्वती का मतलब क्या है, सरस्वती का शब्द का अर्थ क्या है? उसका अर्थ है जलवती। शरत शब्द संस्कृत श्रु धातु से उत्पन्न, जिसका अर्थ है गति, चलना।
श्री ठाकुर जी के भाषा में सरस्वती का अर्थ गतिमती या ओ है गति की प्रतीक। श्रु धातु का अर्थ एक अर्थ है विकसित होना, इसीलिए सरस्वती शब्द में है विकास का प्रवणता। श्री ठाकुर जी सरस्वती शब्द की संज्ञा निर्णय किए हैं। इसका कितना सुंदर अर्थ वो लिख खुद बोले थे। विशाल व्याकुल गति ही है जिसकी संतिति है ही सरस्वती, और बाघ या शब्द ही है जिसकी सत्ता वो है बाघ देवी। ये श्री ठाकुर जी ने बोले थे। इस प्रसंग में महाकवि कालिदास रघु वंशंग में उल्लेख किए हैं कि शब्द का प्रतीक सरस्वती गूढ़ रूप श्रुति का आदिम काल से सकल शक्ति का उत्पन्न रूप में परिव्यक्त है सरस्वती। इसके बाद श्री ठाकुर खूब सुंदर से एक एक बात की व्याख्या कर रहे हैं, जैसे वीणा की, कमल की, हंस की। तो वीणा के बारे में श्री ठाकुर बोले हैं, देवी सरस्वती सर्वदा वीणा वादन नादता। वीणा शब्द संस्कृत बी धातु से उत्पन्न, जिसका अर्थ है गति और व्याप्ति। वो सर्वदा शब्द रूपिणी रूप में सर्वत्र परिव्याप्त होकर सभी जीवों को गतिशील कराते हैं। वीणा का यही अर्थ है। जल का अर्थ श्री श्री ठाकुर जी ने बोले, माँ सरस्वती जल के ऊपर स्थित प्रज्ञा व कमल के ऊपर समासीन है। जल ही है जीवन का प्रतीक। कमल प्रज्ञा शब्द संस्कृत प्रज्ञ धातु से उत्पन्न, जिसके अर्थ है स्थिति, गति, प्रति। जीवन का स्थिति को गतिशील करके रखना होगा, जैसे गति वैसे प्राप्ति। ये पद्म का अर्थ है। हंस का अर्थ श्री ठाकुर क्या बोले? हंस जैसे दूध और जल का मिलावट से जल को अलग करके दूध को आहरण करती है, वैसे ही जागृति हुआ विवेक शक्ति के माध्यम से सुपर के निर्णय करके गंतव्य का पथ स्थिर करना चाहिए। देवी माँ शुक्ल वस्त्र परिधाता, शुक्ल अर्थात सूची या पवित्रता, दैहिक, मानसिक और आध्यात्मिक सदाचार से ही पवित्र भाव का उद्रेक होता है। सदाचार पालन करने लिए श्री ठाकुर जी का अनोखा विधान सत्य सस्व व स्वस्तिनी व्रत पालन करना पड़ता है, और ये व्रत का आचरण से सभी प्रभृति को इष्टार्थ में विनियोग करके स्वस्ति पथ में चलने से विवेक शक्ति का उन्मेष होता है। सरस्वती पूजा के दिन श्री ठाकुर साथ सब गुरु भाई के साथ पुष्पांजलि देते थे और जब सरस्वती पूजा होता था, खूब सुबह से नहाकर परिष्कार परिच्छिन्न होकर विधान माफिक खुद ठाकुर पहले से ही माने बैठते थे वो पूजा के स्थान में। सब लोग इसी तरह ठाकुर जी की विधान पालन करते हुए सरस्वती पूजा में उपस्थित रहते थे। तो ये सरस्वती पूजा की आलोचना में जो आपके सामने आज कहा, आपको यदि अच्छा लगा तो मेरे को कमेंट कीजिए। मैं नई नई बात आप लोगों के सामने लाना चाहता हूँ। वंदे पुरुषोत्तम, जय।